सुभास्पा के रास्ट्री अध्य शोम प्रकाश राजभर जी हमारे साथ बाचीत के लिए मौजूद हैं घोसी में जो चुनाओ हो रहे हैं उसमें सुभास्पा का प्रत्याशी मैदान में हैं उसे जानते हैं कि लोग सभा में क्या इस्तिती होगी और घोसी का क्या माहौल होगा बात करते हैं सर अर्विन राजभर आपके प्रत्याशी हैं आपकी पार्टी से घोसी में किस तरह का माहौल देख पा रहा हैं आप लोग गोसी हो चाहे पूरा उत्तर प्रदेश हो चाहे देश हो सपा और बसपा हर सीट पर लड़ेंगे दूसरे और तीसरे नमबर पर आने के लिए हमारी बात तो लोगों को अतिस्युक्ति लगती होगी अध्यन करना हो तो वो 14 का चुनाओ, 17 का चुनाओ, 19 का चुनाओ, 22 का चुनाओ निदान सभा का भी रिजल्ट अगर जोड लेंगे लोग सभा का भी चुनाओ देख लेंगे तो समझ में आ जाएगा 2 लाग सभा 2 लाग बसपा उठ पाती है अवही दो लाग सवा दो लाग धाई लाग तक दोनों रह जाते हैं सपा और बस्पा और भारती जंता पाटी एलाइंस एंडिये पिछले अगर चुनाव को उठा के देखेंगे तो सपा और बस्पा मिल के लड़े तो दोनों का ओट जोड दीजिए तो पाचला के उपर हो जाता है उसी को बाजा बाजा रहे हैं सपा के लोग चाहे वहाँ लड़ रहे हो चाहे बस्पा के लोग लड़ रहे हो तो हम इतना पाए थे अरे भाई उतना पाए थे तो उसमें से माइनस कर दो बस्पा का ओट, सपा का ओट तब कहां खड़े हो कहां लड़ाई है अगर हम 19 – या 22 की बात करें आप कहां खड़े हैं आप कहां खड़े हो बिना वजह लोग जन्ता के बीच में गुमरा कर रहे हैं कहते हैं कि समय तो परिवर्तित होता रहता है आज जनता ने उनको चुना है कल हम को चुनेंगे और एक बात और है जब घोसी की बात आती है तो घोसी उपचुनाओ का जिक्र जरूर होता है जिसमें आपने कहा था कि जमानत जब्त होगी समाजवादी पार्टी के प्रत्याश कि अच्छाई बताईए बस्पा ने चुनाओ नहीं लड़ा उनके वोट से 52,000 वोट बस्पा का 50 से 52,000 वोट वहां है 50,000 मैनस कर दीजी कहां सफा खड़ी हो गई आप अगर वोट के ही समीकरण को देखिए बस्पा का वोट समाजवादी पार्टी को मिला था उप पुझाने में और दाम देने में सफल रही तो इसनाते वो उसमें सफलता हासिल कर ली इस बार आ जाएं बस्पा का भी उमीदवार आ रहा हैं सपा के आ भी गए हैं और बदल भी दें कोई भी लड़े आद देखिएगा ना सपा और बस्पा के दोनों उमीदवार दूसरे तीसरे की लड़ाई लड़ेंगे वहां घोसी ही नहीं पुरे उत्तर प्रदेश की अस्यों लोकसभाज सीट पर लड़ाई नाम की चीज़ नहीं है आप कह रहे हैं कि सपा बस्पा अगर मैदान में होगी तो आपका प्रत्याशी चुनाओ जीतेगा तो क्या वज़े रही कि पूरा मंत्री मंडल उस टाइम लगा रहा उत्तर प्रदेश सरकार के दो दो डिप्टी सीएम मुख्य मंत्री पूरा मंत्री मंडल सड़के मंत्रियों ने गारी दोड़ा दोड़ा के उसके बाद भी सफलता नहीं मिली तो इतना कॉन्फिडेंट कैसे हैं इस बार आप एक मंत्री बताए जो सड़क खोथते हुए मिला हो गारिया दोड़ाने से मुरादती है मारी कि दिन बार घोसी जो है वो लखनाओ की सड़कों स पा o कि जहां तक सवाल आपने काम का किया दिखी 14 पर हारे सापा बसका कामरेश सतरा हारे और नीष हारे बाइस हारे चोविस भी हारेंगे उसका रीजन है कि किसी पार्टी का कोई काम धरातल पर नहीं हो रहा है चाहे बसपा हो, चाहे सपा हो, चाहे कांग्रेश हो, इसी तीन पार्टी की बात करें, और NDA के जितने लोग हैं, हम उसमें से, हम अपनी बात करें, महिने में 30 दिन होता हम 28 सभा करते हैं, धाई सोनेता हमारे गाउं में चोपाल लगाते हैं, डेड़ सो से दो सो गाउं, पवने दो सो गाउं, डेली चोपाल लगती हैं, एक पार्टी बता दे, जो गाउं में जा रहे हैं जनता के बीच में, तो इसनाते जो हम लोग बोलते हैं, हम जनता के बीच में हैं, जनता की ज जीत के हम पर्धान मंत्री बनेंगे का हुआ दोजार सत्रह में तीन सो सीट वो जीत रहे थे तीन सो बसपा जीत रही थी का हस्र हुआ देखिए बोलना कहना अलग बात है और धरातल पे जनता के बीच में जाकर के जनता को अपने साथ रखना इकठा करना संगतन बनाना दबा माना जाता है आप मौ घाजीपूर बलिया इन जगाओं पर आपका वोटर भी ठीक ठाक है घाजीपूर की स्थिति क्या रहेगी अफजाल अंसारी कैसा चुनाओ लड़ेंगे क्योंकि अफजाल अंसारी किसी जमाने में आपके आपके मित्र थे आपसे बड़ा मिलना चुलना था तो इस बार उनका चुनाओ कैसे राएगा पिछली बार तो चुनाओ जीते थे अगर इस तरह से आप सिनेरियों की बात करें कि लगातार जो है ये हारे हैं तो इस बार अफजाल अंसारी फिर मैदान में आपकी सपा से हैं देखे फिर मैं कह रहा हूं सपा और जीते थे जो ओट पिछला उननीस में मिला था उसमें से जादा नहीं दुया लाग घटा दीजिये कहां खड़ा होगा ओट चुनाओ और आज की तारीख में किसी सीट पर पुरवांचल के किसी सीट पर 16%, 18%, 20%, 22% एक एक परलियामेंट में हमारी पार्टी का खुद का ओट ह कहीं भी आप वहां 28 लोग सबा सीटे हैं उसमें आप सुरू करेंगे तो कहीं हम 10% हैं तो कहीं 12% हैं कहीं 16, 18, 20, 22% है और उसका नतीज़ा आपको देखने को भी मिला होगा 2017 के चुनाओ, 2022 के चुनाओ, रिजल्ट भी देखने को मिला होगा और वो रिजल्ट आपको 24 में मिलेगा सवाल गाजी पुर किया आपने, कोई ऐसी लोग सबा ने जहां एक लाख मत दाता ब्यापारी वर गए, बनियां जिसको कहते है वो बीजेपी का कोर ओट है, भारती समाजपार्टी मिनिमम ओट, एक लाख इसका ओट हो गया एक लाख कुस्वाहा का, एक लाख बिंद का, सामानवर का ओट, सबका ओट जोड डालेंगे, तो चार लाख के उपर यही ओट के हो जा रहा है आपका विधायका आपको समर्थन करेगा, मौ से, उधा जेली में है तो का समर्थन करेगा, तो जेल में है अंदर से भी तो आदमी समर्थन करता है उसके लोग रहते हैं विदाए कि तारे दस बीस हजार वोट पांच हजार वोट दो हजार वोट तो होते ही होंगे समर्थन करेगा आपकी बात हुई है कि समर्थन करेंगे लोग करेंगे अफजाल अंसारी को कैसा आद्मी मानते हैं आप व्यक्ति गत तोर पर कैसे हैं राजनीतिक तोर पर बात अगर हटा दी जाए देखे वो गरीबों के बीच में जब से कम्निस पार्टी आई हमेशा गरीब कमजूर की मदद किये तो स्वाभावी के जब गरीब कमजूर की मदद करोगे आप तो गरीब कमजूर को सताता कौन है मजबूत आदमी तो टकराहट तो मजबूत से होगी तो उसी टकराहट में ब बनारत से और कह रहा हैं कि अपकी जीतेंगे तीसरी बार मोदी जी हारेंगे तो यह नहीं लग रहा है कि बहुत बड़ा ख्वाब है अजयराय का बहुत जाकती आँखों से सपना देख रहा है देखे आनी के आगे बेना का बतास हमरे पुरवांचल में कहावत है आनी के आग तो इतनी हूंकार कैसे भर रहे है इस बहुत दिके जबान भगावान ने दिया है तो बोले में बचनम किम दरिद्रम, बचनम किम दरिद्रम, मतलब, संस्कित सब्द है, जबान से क्यों गरीब बने, बचनम किम दरिद्रम, हम जबान से क्यों गरीब बने, बचनम किम दरिद्रम, हम जबान से क्यों गरीब बने, बचन हाड होने चाहिए, वो इसे नेता है, अ निर्दल भी लड़ता है तो भी करता हम जीत रहे हैं। लोग यह कहते हैं जब तक काउंटिंग नहीं हो जाती तब तक हम लोग तो माननी बनी रहा है और आपका आया था कि अजय राय क्या घाजीपूर जाएंगे चुनाव परचार करने के लिए क्योंकि गड़बंधन तो भाई है समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी इसने अभी अपनी सीटों का बटवारा नहीं किया यानि फाइनलाईजेशन नहीं किया अमेटी राइबरेली में सब की निगाह हैं कि शायद राहूल गांधी आएंगे प्रियंका गांधी आएंगी लेकिन अभी तो गांधी नहीं दिख रहा है आंधी आंधी दिख रही ह दिखिए ये सुची देख रहे हैं इसको पढ़िएगा ये सुची में 23 नाम है और ये 23 नाम समाजवादी पार्टी के नेताओं का नाम है कोछ किसान यूनियन के नेताओं का नाम है ये सब के सब छोड़ करके आज भारती समाज पार्टी जुआइन कर रहे हैं ठीक है ना यकीन है कि हमको नयाय मिलेगा तो नयाय की उमीद को लेकर के हमने भी कहा है कि कहीं भी अनयाय तयाचार हो आप हमसे मिलो किजी से मत मिलो हमसे मिलो हम पूरी ताकत के साथ आपकी मदद करेंगे अखिलेश यादव कह रहे हैं कि इस बार अस्सी हरा देंगे एकदम धूल चटा देंगे भारती जनता पार्टी और उनके गड़ बंधन को मैं फिर कह रहा हूं कि बचनाम किम दरीदर हूं जबान से कहें कुछ दरीदर बने हैं चारसो जीत रहे थे कहां खड़े हो गए हम नहीं होते तो पता नहीं कहां रह जाते हैं वो नईस में साथ जीत रहे थे पांच पर आ गए तो कहने से कुछ नहीं होता है दिखिए अखिल सुनाया करते हैं कि लेमन चूस थमा देते हैं जो कोई जाता है उनके पास अब जैसे दोजार बाइस में गुडू जमाली को बोलाए है कि लेमन चूस थमाये के लो चूसो अजब टिकर देना हुआ तो अखिले से अदो फिर आ गए मुबारकपुर में अब रोते हुए भी ल अगर वो बसपा से लड़े होते तो लड़ाई अलग होती है जीत भी जाते हैं तो ये समझवादी पार्टी जो जाता है परे लेमन चूस थमाते हैं कि चूसो चूसो चूबलाओ उसके बाद रह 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 के लेमन चूस वह सट जाता है तारू में उपरा चैने चपन जाता ह तो वो छोड़ाने में तब तक अखिले जीव दर चले जाते हैं तो आपको भी मिला लेमन चूस वहाँ अरे बड़ा तकड़ा दिये कि कही ही वो दिये वो तो हमसे खुद है कहे कि आप चले जाओ भाजपा में हम भी भाजपा की मदद करेंगे आप रहोगे तो हमारी मदद करोगे यह ना कहा होंगे आप अपने मन से बात कही रहा है पॉलिटिकल इस्टेंट है आपका यह कहे थे आप से यह बता यह उन्होंने तलाक नामा लिख के दिया है यह कहा कि आज से आपकी हमें जरूरत नहीं है आप स्वतंत्र हो आप जहां जाना चाहे चले जाओ यह थोड़े न कहा होंगे कि बाजपा में चले जाओ क्या इसारा था अब बताए कि अभी संजे चवान को क्यों हटा दिया पलवी पट्रिल से क्यों जगड़ा हो गया छोड़ दिया वहीं दारा चवान जी से क्यों हटा बिवाद हो गया फिर स्वामी पृसाद मौरी क्यों हटा दिया अभी 7-7 लोग अनुच पांड़े जी जैसे लोग उनकी पार्टी के ही मजबूत पिलर थे लोग उनको हटा दिया ये क्या दिख रहा हैं ये साफ साफ दिख रहा हैं कि भारती जनता पार्टी की हम भी मदद करना चाहते हैं आप लोग निकलते रहो हम कमजोर होते रहेंगे तब ही भाजपा की मजबूती से मदद करेंगी वो तो खुद चले गए ना कह रहा हैं हमारा राजसभा चला गया इन लोगों के चक्कर में आप कह रहा हैं कि इन लोगों को भेज रहा हैं कहां राजसभा चला गया वो तो स्वामी परसाद मौरिया जी उतो रिजाइन दे के चले गए ना मलसी दिये थे रिजाइन दे के कि मदद कर रहे हैं लोग आप देखते जाहिए गरना हम भी रहेंगे आप भी रहेंगे वो समय आ रहा है कि लोग कहने लगेंगे सपा के 40% लोग इबात मान गए हैं कि यह भाजपा की मदद कर रहे हैं तो इसकी गडबंधन की जो छुच्छी बताते थे खोल लेगा है नितिश जी तो अब तो कोई हवा भरने वाला भी नहीं है उसमें टायर में वाल बाड़ी कौन कसेगा कोई नहीं है यह नहीं होगए नहीं भरेंगे का भराएगा उझे पमारेंगे उसे जदा निकलेगा शुक्रिया बहुत बहुत हों परकाश राजबर जी अपने अंदाज में तमाम चीजों को बयान करते हैं और उन्होंने बहुत सारी बातें कहीं और कहा साफतार पर कि अखलेश यादाव ने चूंकि लेमन चूस दिया है लोगों को और यही वज़े है कि लोग उनसे तूट तूट कर अलग हटे हैं और वो भारती जनता पार्टी की मदद कर रहे हैं केमरामें सौरब के साथ सीमा अब नक्वी बारसा बचार लखनव